दोस्तों, घर की construction करवा रहे हो तो ये वीडियो ज़रूर देखना, काफ़ी काम की आपकी ये वीडियो होने वाली है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ जो टाइलिंग हम करते हैं, जो वॉल पे Tile हम लगाते हैं, तो उसमें क्या-क्या ध्यान देना होता है। क्योंकि कुछ टाइम बाद क्या होता है, मोस्टली घरों में क्या होता है, जो वर्टिकल Tile लगाई होती है, हम बाथरूम की बात करें, किचन की बात करें, मोस्टली किचन में क्या देखा जाता है, वो Tile छूट ही जाती है, क्रैक पड़ जाते हैं और गिरने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो वर्टिकल Tile में काफ़ी ज़्यादा ध्यान आपको देना पड़ता है। तो आज मैं इस वीडियो में बात करूंगा कि आपको जो टाइलिंग का रेट क्या चल रहा है, लेबर रेट आपको क्या देना है, और भी काफ़ी चीज़ें मैं बताऊंगा। Mix ratio, सब कुछ डिपेंड होता है Mix ratio पे कि आप उसमें क्या मोटार यूज़ कर रहे हो, क्या आ, सीमेंट और सैंड का माल यूज़ कर रहे हो, या जो एडिजिव आते हैं, जो केमिकल आते हैं, वो यूज़ करने चाहिए कि नहीं करने चाहिए, और जब वॉल की टाइलिंग लगा रहे हैं उसमें क्या चीज़ें ध्यान देनी है, सब इस वीडियो में बात करूंगा। लेकिन उससे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, वो लाल बटन जो आपको दिख रहा है उसको सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा लो, जब भी मैं वीडियो डालूँ सबसे पहले आपके तक पहुँचे वो। सबसे पहली बात ही हम स्टार्ट करते हैं, जो लेबर रेट इस समय चल रहा है, मतलब अगर देखो होता क्या है, दो टाइप से टाइलें लगाई जाती हैं। एक तो जब आपकी घर की construction हो चुकी है, ब्रिक वर्क है, उसके ऊपर डायरेक्ट टाइलिंग की जाए, एक ये प्रोसेस होता है। दूसरा होता है, मोस्टली आजकल देखा गया है जहाँ डैम्पनेस, यहाँ सीलन आ जाती है, तो लोग सीलन को देख के टाइलिंग प्रोसेस करते हैं। इस पे वीडियो ज़रूर आएगी शाम को या कल कि Tile जहाँ डैम्पनेस होती है उधर Tile लगाना सही है कि नहीं है, और क्या हम कर सकते हैं जो सीलन होती है उसको छुपाने के लिए या भगाने के लिए, वो अलग सी वीडियो आएगी।
तो उसके लिए क्या करना पड़ता है, जो हमारा प्लास्टर होता है उसको निकाल के हमें टाइलिंग करनी पड़ती है। तो उस केस में हम ग्राइंडिंग करते हैं तो उसका जो लेबर रेट है वो चार से छः रुपये रेट चल रहा है। और बात करूं जब प्लास्टर हो तो आपने सोचा कि हम टाइलिंग करेंगे इस पर घर की बाहर में या अंदर में, तो उस टाइम आपको जो कटिंग होती है, मतलब इसका क्या होता है, दो टाइप से आपको लेबर करके देगी, कॉन्ट्रैक्टर करके देगा। एक तो कट मार के देगा, मतलब प्लास्टर में कट मार देगा, उसके ऊपर माल चिपकाएगा। वो प्रोसेस में रिस्क रहता है, क्योंकि अगर बाई चांस डैम्पनेस अंदर आई ब्रिक में और जो प्लास्टर आपने किया वो निकलने लग पड़ता है, वो जैसे प्लास्टर निकलेगा, क्योंकि जो बॉन्ड है Tile की वो किसके साथ बनी हुई है, प्लास्टर के साथ, वो डायरेक्ट ब्रिक के साथ नहीं है, तो वो निकलने के चांसेस होते हैं। तो आपको हमेशा क्या करना है, ग्राइंडिंग करवानी है। क्या करवाना है, ग्राइंडिंग करवानी है, मतलब वो पूरा प्लास्टर जो आपका होगा वो पूरा निकाल देना है। उसके बाद सीमेंट पेस्ट की हेल्प से आप वॉल की टाइलिंग कर सकते हो। अभी हम बात करते हैं इसमें क्या-क्या चीज़ें ध्यान देनी है, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट और रिस्की काम होता है वॉल टाइलिंग का। तो हमेशा आपको क्या करना है, जब भी वॉल टाइलिंग आपको करनी है तो आपको जो भी Tile उसमें यूज़ कर रहे हो आप,
उसको दो घंटे मिनिमम पानी में सोख के रखना है। ये हमेशा ध्यान देना है जो भी कॉन्ट्रैक्टर से काम करवा रहे हो या खुद काम करवा रहे हो, दो घंटे पानी में उस Tile को भिगो के रखना है। देखो अगर भिगो के नहीं रखी तो होगा क्या, जब जब Tile को लगाया जाएगा, जो उसमें सीमेंट का पेस्ट लगाया जाएगा, तो Tile जो होती है वो पानी सोखने की वो रखती है क्षमता, मतलब उसमें पा, होता है पानी सोखती है वो। तो जो भी आ, सीमेंट पेस्ट में पानी होगा वो पानी वो सोख लेगी और जब वो सीमेंट पेस्ट वहाँ दीवार पे लगेगी तो वहाँ वो एक मतलब पाउडर की तरह बन जाएगी। कुछ टाइम बाद वो अच्छी बॉन्ड नहीं बना पाएगी जैसे उसको बॉन्ड होनी चाहिए। ये चीज़ होती है। दूसरी, जब वॉल पे आप Tile, जिस वॉल पे Tile लगाने जा रहे हो उसको भी पानी से तराई पहले कर लेना है, नहीं तो यही सेम प्रोसेस वहाँ भी हो सकता है। तो ये चीज़ होगी। अगली चीज़ हम बढ़ते हैं, जो अपने Mix ratio उसके लिए रखनी है, मतलब जो हमारी सीमेंट की पेस्ट बनेगी वो रखनी है वन रेशियो टू या वन रेशियो वन, मतलब एक रेशियो में आपको सीमेंट डालना है, एक रेशियो में सैंड डालना है, मतलब एक रिच मोटार आपको बनानी है, वो आपको वर्टिकल के लिए यूज़ करनी पड़ती है। लेकिन जब हम Flooring के लिए करते हैं वन रेशियो सिक्स या वन रेशियो एट करते हैं, लेकिन आपको इसके लिए वन रेशियो वन ही रखो, कोई दिक्कत नहीं है। और एक चीज़ और इसमें आती है कि सर इसके लिए हम सीमेंट कौन सा यूज़ करें, जो आप वॉल टाइलिंग हम कर रहे हैं वॉल को चिपकाने के लिए Tile, तो उसमें हम एडहेसिव यूज़ करें या आ, सीमेंट यूज़ करें। तो इसमें क्या है, जो आजकल एडहेसिव आए हैं वो काफ़ी अच्छे एडहेसिव हैं, वो आप यूज़ कर सकते हो। मैं आगे बताता हूँ वो कैसे यूज़ करने। लेकिन जो भी आप सीमेंट यूज़ करो वो पीपीसी सीमेंट ही यूज़ करना है, पोर्टलैंड पोज़ोलाना सीमेंट, क्योंकि हमें यहाँ कोई स्ट्रेंथ की इतनी ज़रूरत नहीं है। जो पीपीसी सीमेंट है काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है इन केसेस में जब वॉल की टाइलिंग वगैरह लगानी होती है, तो आप पीपीसी यूज़ करो, एसीसी का यूज़ करो, अंबुजा का यूज़ करो, अल्ट्राटेक का यूज़ करो, किसी का भी यूज़ करो, लेकिन पोर्टलैंड पोज़ोलाना सीमेंट ही आपको इसलिए यूज़ करना है। अभी मैं बात करूँ एडहेसिव की, तो होता क्या, अगर आप दोनों को मिक्स करते हो, मतलब सीमेंट प्लस एडहेसिव दोनों को यूज़ करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, उसकी भी वन रेशो वन में कर सकते हो, क्योंकि जो हम सीमेंट की बात करें तीन सौ से चार सौ रुपये में आपको सीमेंट बैग मिलेगा पीपीसी, और जो एडहेसिव होता है वो चार सौ चार सौ और चार सौ पचास के बीच में आपको मिल जाएगा, फेविक्विक का भी मिल जाएगा या दूसरी कंपनी का भी मिल जाएगा। तो उसको वन रेशो वन में डाल के मिक्स करके पेस्ट बना के आप वॉल टाइलिंग कर सकते हो। अगर आप चाहते हो अकेले तो आप अकेले सीमेंट के साथ भी रिच मोटार बना के करवा सकते हो, बाकी आ, सीमेंट को छोड़ के एडहेसिव के साथ अकेले करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो, क्योंकि जो एडहेसिव होता है वो एज ए सीमेंट ही परफॉर्म करता है, उसमें भी सीमेंट होता है, बाकी उसमें केमिकल वगैरह यूज़ किए होते हैं। बाकी बेसिक जो चेकिंग का प्रोसेस होता है, बाकी बेसिक आपको करने की Tile कोई क्रैक नहीं हो, उसकी प्रॉपर कटिंग हो रही हो, उसमें जो ग्रूव हो वो प्रॉपर बन रहे हो, प्लम बॉम्ब जो हम ओलंबा प्लम बॉम्ब या वो यूज़ करते हैं, मतलब वो प्रॉपर वर्टिकल जा रही है नहीं जा रही है, वो भी चीज़ देखनी होती है। अगर प्रॉपर वर्टिकल नहीं हो, मतलब नीचे से वर्टिकल गई ऊपर जाके थोड़ा सा अंदर हो गई या बाहर हो गई, तो उस केस में सबसे ज़्यादा Tile गिरने का चांसेस होता है, क्योंकि ऊपर की जो Tile होगी उसका लोड प्रॉपर से नीचे नहीं जाएगा, वो ऐसे ही मतलब हवा में रहेगी, तो उसके गिरने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो ये चीज़ ध्यान देनी होती है। और हमेशा जब आप टाइलिंग करो, जब उसका माल दीवार पे लगाओ उसमें ट्रॉल यूज़ करो, मतलब वो आती है गैप वाली। अगर ट्रॉल यूज़ नहीं कर रहे हो तो प्रॉपर फिलिंग होनी चाहिए, नहीं तो मोस्टली क्या देखा जाता है जो किचन की दीवारें होती हैं उनमें से टाइलें निकलने लग पड़ती है जब ज़्यादा हीट होती है। तो ये चीज़ें ध्यान देनी होती है जब भी घर की construction करवानी है। तो अब नेक्स्ट वीडियो हमारी शाम को आएगी, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होगी जिसमें आप काफ़ी चीज़ें सीखने वाले हो। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और बेल आइकन ज़रूर दबा के रखो। Thank you guys.